Hello दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई कहानी में। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की कहानी है हमारी Apno Ka Kiya Karaya. तो चलिए शुरू करते हैं। कहानी हमारी शुरू होती है सुधा से। सुधा का परिवार है, उसके मम्मी पापा और एक बड़ा भाई। तो सुधा के परिवार में है उसके ताऊ जी और उसके चाचा जी और दादाजी। वो एक बड़े शहर में रहती थी। अभी कारोबार के सिलसिले में उसके पापा बाहर हैं। तो जो उसका जो शहर में घर था, एक ताऊ जी का, एक उसके पापा का और एक दादाजी का, चाचा जी का, यानी कि चार मकान उसके बड़े बड़े थे। तो पापा जी जब उसके घर छोड़ करके बाहर शिफ्ट होते हैं, जैसे बंगलोर टाइप में, वहाँ उनका बिजनेस बाहर बाहर था, तो वो लोग चले जाते हैं। जब चले जाते हैं तो वहाँ पे और ज़्यादा उनका बिजनेस बढ़ जाता है, काफ़ी ग्रो हो जाता है। तो इधर जो है इसके दादाजी की डेथ हो जाती है। जब दादाजी की डेथ हो जाती है तो उनका घर समझ लीजिए बंद है। दादी जी जो हैं वो चाचा जी के पास रहने के लिए चली जाती हैं। अभी क्या होता है, एक करीब 10-15 दिन पहले ये लोग प्लान करते हैं सुधा के मम्मी पापा कि बच्चे इस बार हम लोग क्या करते हैं, चलते हैं अपने पुराने घर, यानी कि जहाँ से हम लोग आए हुए हैं वहाँ चलते हैं इस बार होली मनाने के लिए। तो सभी बड़े खुश, चारों लोग भाई बड़े एक्साइटेड हैं, सब पैकिंग वैकिंग शुरू करते हैं, क्योंकि वो इतने दिनों से तो गए नहीं थे। सुधा समझ लो बचपन से ही वो बाहर रहने लगे थे, घर उसका खाली पड़ा हुआ था। उसके घर के आसपास मतलब एक घर भी बहुत बड़ा था, तो आसपास के लोग भी जो रहते थे वो भी मतलब उधर आना जाना भी कम कर चुके थे। ताई जी और ताऊ जी जो है वो अपने घर में मगन रहते थे। तो जब ये लोग आते हैं होली के करीब एक दिन पहले ही आ जाते हैं, जिस रात को होली जलती है उसके एक दिन पहले जब आ चुके होते हैं, थोड़ी सी साफ सफाई करवाते हैं, ताला खोलते हैं, अंदर जाते हैं। असल में ऐसा होता है उनके पड़ोस में एक जने का घर होता है, तो उनको वो चाबी दे रखे होते हैं। तो कहते हैं भाई सफाई वफाई, उन्होंने फ़ोन कर दिया होता है कि आप सफाई वगैरह करवा दीजिएगा। तो वो आंटी जी जो है अच्छे से सफाई वगैरह करवा देती हैं। तो ये लोग जाते हैं, अंदर गेट खोलते हैं, जाते हैं, चाबी तो उनको जब मिल जाती है तो जाते हैं। जब अंदर जाते हैं तो क्या देखते हैं, बहुत मस्त घर बना हुआ। सुधा कहती है मम्मा इतना बेहतरीन हमारा लोगों का घर है, देखिए हम लोग वहाँ रहते हैं, वहाँ हम लोग जो हैं छोटे से एक घर में रहते हैं फ्लैट में, और यहाँ तो बड़ी हवेली टाइप का घर है। तो उसने कहा बेटा घर तो बड़ा है ही है, क्योंकि तुम्हारे दादाजी सभी को इतना बड़ा बड़ा घर बनवा के दिए ही थे रहने के लिए। बोलती हाँ दादाजी तो बहुत अमीर थे, लेकिन अमीर थे इसलिए तो बनवाया। तो दोनों माँ बेटी आपस में ऐसे ही नोकझोंक करके बैठ जाती हैं। चाय पानी करते हैं, कुछ और मंगाते हैं, ऑर्डर करते हैं, क्योंकि भाई शहर में है तो कुछ भी ऑर्डर करो फटाफट आ जाता है। तो अभी जब रात हो जाती है तो सभी लोग जाने को तैयार होते हैं। होली में जब आग लगती है लिहाजा सभी लोग जाते हैं, तो वो लोग भी जाने को तैयार होते हैं। तो मम्मी पापा जब तैयार होता है, भाई जो उसका होता है वो भी तो कहता सुधा चलो बहन तुम भी चलो। तो वो क्या कहती नहीं मम्मा मैं लेटूंगी, मुझे जो है थकान सी लग रही है, मैं भी थोड़ा सा वॉश रूम जा करके आती हूँ और भी थोड़ा शावर भी लूंगी, मुझे लग रहा है कि थोड़ी सी नींद भी आ रही है, तो आप लोग चले जाओ, क्योंकि होलिका दहन तो होता है रात में ही, काफ़ी रात में होता है। तो सोचते चलो बच्ची है, थक गई है, कोई नहीं, हम लोग चले जाते हैं। तो अब वो तीनों लोग तो चले जाते हैं। सुधा घर पे अपने बेड पे लेटी हुई है, शावर लेने के बाद में वो लेट जाती है। जब लेट जाती है तो उसको अजीब अजीब सा फील होता है कि कोई ऐसा लग रहा कि कहीं सिर भारी भारी सा लग रहा लगता, कोई बेड पे मेरे साथ में ही लेटा हुआ, कभी कुछ ऐसा लगता, लेकिन वो ध्यान नहीं देती, कहती हो सकता थकान की वजह से। फिर उसको पता नहीं कैसे वोमिट सी आती है, वो जाती है वॉशरूम में, फिर भागती है, जाती है, मुँह धोती है, फिर वापस आ जाती है, फिर लेट जाती है। तब तक 1-2 घंटे के बाद उसके मम्मी पापा सब आ जाते हैं। तो फिर उसको आवाज़ देते हैं सुधा सुधा, लेकिन वो सुधा ज़्यादा बोलती नहीं है। बोलती क्या है, कहती मम्मा मुझे सोने दो, मुझे नींद आ रही। खैर वो रात निकल जाती है, रात निकल जाती है। उसके बाद जब सुबह होती है तो उसकी माँ जो है बढ़िया अपना वॉशरूम से होकर के फ्रेश होकर के किचन में जाके नाश्ता वगैरह बनाती हैं। जब नाश्ता बनाती हैं उसको आवाज़ लगाती है कि बेटा आ जाओ, तुम भी फ्रेश होकर के नाश्ता कर लो, भाई भी आ चुका है, सभी टाइम उस पर टेबल पे बैठ चुके हैं, आ जाओ तुम भी आ जाओ, देखो मैंने सुबह सुबह गरम गरम कचौड़ियाँ बनाई हैं और बाकी चीज़ें मैं बाहर से मंगा लूँगी, तुम्हें कचौड़ी पसंद है ना, तो आ जाओ फटाफट से। तो वो अजीब से एकदम आवाज़ में बोलती है मुझे नहीं खाना है। ये तो कभी मेरे से ऐसे मतलब लाउडली बोलती नहीं थी, आज इसको क्या हो गया। उसके तो एकदम तेवर ही बदल गए, ये ऐसे एकदम लाल, पूरा चेहरा लाल, आंखें उसकी एकदम सफेद सी लगने लगती, एकदम से चेहरा आक्रामक हो जाता है। सभी बड़े हैरान, इसको क्या हुआ, ये तो हमेशा बहुत अच्छे से बोलती थी, कोई परेशानी नहीं मतलब होती थी इसको, आज ये क्या हो गया। उन्होंने सोचा शायद ये सफर से आई है, थक गई है, गुस्सा है, इसीलिए ऐसे लाउडली बोल रही है। उस बात को वो जाने देते हैं, वो ब्रेकफास्ट नहीं करती, पड़ी रहती हुई, जाती है बाथरूम, फिर वापस आ जाती है, कहती मम्मा मुझे आज कुछ नहीं करना, नॉर्मली बोल रही है। तो सब बड़े खुश होते हैं कि अरे इसको गुस्सा था तभी ऐसी बोल दी, कभी बोलती नहीं थी, हो सकता थकान की वजह से बोली हो। सभी लोग उस बात से इग्नोर मतलब उसको कर देते हैं कि चलो कोई नहीं, आज तुम बेटा और आराम कर लो। और सभी होली की मस्ती में सब इधर उधर जाते हैं, बाहर खेलते हैं, उनके घर में भी लोग खेलने आते हैं, लेकिन सुधा बाहर नहीं निकलती। अब मम्मी पापा सब खूब रंग से सराबोर हैं, सब अच्छे से एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन सुधा बिल्कुल भी नहीं सब उन लोगों के साथ आ रही है। मेहमान भी मिलने आ रहे हैं तब भी नहीं, सबसे वो इसी तरह से बात कर रही है, बहुत परेशान कर रही है। अब सिलसिला शुरू होता है बहुत ही उसका, सभी उससे बहुत परेशान हो जाते हैं कि करें तो क्या करें, ये तो किसी की बात ही नहीं सुन रही है, और एकदम आक्रामक हो जाती है, कहीं किसी के बाल खींचती है तो कहीं किसी का गला दबाने लगती है, कहीं किसी के ऊपर चढ़ के बढ़ जाती है। अब इतनी भी छोटी नहीं है कि कोई इसकी बात को इग्नोर करे, 17-18 साल की लड़की हो गई है, इतनी बड़ी हो गई, अगर इस तरह से कर रही है तो समझ लीजिए कितनी ही परेशानी की बात है। उसके मम्मी पापा इतने परेशान हैं, इतने परेशान हैं, करें तो करें क्या। अब वो वहाँ बुलाते हैं पंडित जी।
जो उनके वहाँ के पहले रहा करते थे, ताई जी से परामर्श लेते हैं कि ताई जी बताती हैं कि भाई हम बुलाए दे रहे हैं जो हमारे कुल देवता को स्थापित किए थे यहाँ पे, वो पूजा वूजा कराने आते हैं। पुराने पंडित को बुलाते हैं। पुराने पंडित तो चूंकि बूढ़े हो चुके हैं, वो साथ में अपने और एक साथी को बुला के लेके आते हैं, घर पे लेके आते हैं। हवन पूजा होती है, क्योंकि भाई इतने सालों से वो घर बंद पड़ा था, पूजा पाठ उसमें कुछ हुआ नहीं था, कोई भी नकारात्मक उसमें ऊर्जा आ सकती है या कोई भी भूत बाधा हो सकती है। इस तरह से वो सोच करके हवन करते हैं। जब हवन करते हैं और एक जल जो है गंगा जल, उसमें मंत्र पढ़ करके उसको पीने को जब देते हैं, जब पीने को देते हैं तो एकदम से इनकार कर देती है। कहती कि ये हम मतलब अगर ये पी लेंगे तो कहीं हमें दिक्कत होना हो जाए, तो क्या करती है उसको फेंक देती है, नीचे गिरा देती है, उसको छूती तक नहीं है। अब पंडित जी जब बिल्कुल उनका शक मजबूत हो जाता कि कुछ तो है, कुछ है यहाँ पे जो इसको मतलब उस पर हावी है और इसको कुछ भी करने से रोक रहा है। पंडित जी बड़ा ध्यान लगा के इधर देखते उधर देखते, लेकिन उन्होंने कहा कोई ऐसा माया जाल किसी ने इसमें करके रखा हुआ है जो इसको घर तक ही है, घर तक ही है और घर से बाहर नहीं जाने दे रहा, इसीलिए लड़की बाहर नहीं जा रही है और किसी की बात नहीं सुन रही। किसी तरह इसको जो है इसको पकड़ के रखो, अगर घर से ये भाग गई तो और भी ज़्यादा इस पर हावी हो जाएगी ये शक्ति जो है नकारात्मक। सब बहुत परेशान कि कैसे, तो बोलते पंडित जी कुछ उपाय बताइए कैसे करें, आपने ये तो जान लिया कुछ है लेकिन कैसे पता लगाया जाए। तो कहते हैं बेटा ये अभी मेरे से बस में नहीं आ रही है, आप किसी और को बुला के लाओ जो तंत्र विद्या का मतलब जानकार हो। अब वो परेशान से इधर उधर देखते हैं कि क्या करें क्या करें, तो कई लोगों से फ़ोन किया, संपर्क किया, तो पता चला कि हाँ फला गांव में एक तांत्रिक बाबा हैं, बहुत सिद्ध पुरुष हैं, उनको बुलाया जाए। अब उनको लेकर के आ जाता है। ये इसे करते करते 2-4 दिन और बीत जाते हैं, वो बहुत एकदम कमजोर सी पड़ गई है, हर किसी से वो झगड़ा लड़ाई करने पे उतारा, बिल्कुल भी वहां से हट नहीं रही। जब उसको बुला के लाया जाता है बाबा जी को, तो बाबा जी के बढ़िया बिठाने की व्यवस्था होती है, उनकी गद्दी लगती है। सभी लोग इधर उधर देखते हैं कि भाई कैसे क्या हो, इतना डर का माहौल बना हुआ, कोई घर में आना नहीं चाहता है। जब वो तंत्र विद्या को अपनी वहाँ पे रखते हैं, सामने इधर से उधर सब बना के रखते हैं कि देखो अगर हम इसको बिठाएंगे यहाँ बेड पे तो आप आसपास जो भी मैं बताऊं आपको तुरंत 1 मिनट के अंदर करना है, अगर समय वो ख़त्म हो जाएगा तब आप समझ लीजिए वो चीज़ कर नहीं पाएंगे। तो भाई सब अलर्ट उस पर बैठ जाते हैं कि चलिए बाबा आप कुछ भी कहेंगे आपका जो है काम तुरंत होगा। तो हर कोई एकदम बिल्कुल ऐसे बैठ जाता है मूड में कि हमको जो भी ये कहेंगे इशारा तक करेंगे, हम उनकी बात समझ लेंगे और समझ के वो काम करेंगे। अब तांत्रिक बाबा जो है चौकी बैठ जाते हैं और एक ऐसे गोल गोल सा घेरा बना देते हैं, उस पर यूं यूं करके लाइन, और उसी में किसी तरह से पकड़ के उसको बिठाते हैं रस्सियों से बांध करके कि बिठाएंगे नहीं तो जो चीज़ यहाँ है वो हाथ से निकल जाएगी। तो अब ये चीज़ जो है कि पहले तो हम ये पकड़ में लाएं कि करा कराया किसका है, देखते हैं भाई। तो सबसे पहले नज़र जाती है उनकी चाबी पे, तो ये बोलते हैं कि चाबी को लेकर के आओ। अब तांत्रिक बाबा ने जब वो चाबी मंगाई तो सुधा के पापा ने वो चाबी दे दी। जब चाबी दी तो वो एकदम से अचानक से मतलब चाबी को हाथ पे रखते हैं, उस चौकी पे रख देते हैं और मंत्र पढ़ते हैं, उस पर फूकते हैं, गंगा जल छिड़कते हैं। जब छिड़कते हैं उसके बाद जो है कहते हैं सब इस चाबी का स्पर्श है, चाबी का स्पर्श है। आप सोचने लगते हैं अब कैसे और आगे कैसे पता चले, तो चाबी को तो वो उससे मुक्त कर देते हैं छलावे से। जब मुक्त कर देते हैं, वहां से जो उसकी जो आत्मा होती है, नकारात्मक आत्मा तो चली जाती है। अब वो ढूंढने की कोशिश करते हैं कि ऐसे इस पे से कैसे हटाई जाए। तो इस पे से हटाने का जब तक वो चीज़ मिल नहीं जाती है तब तक कैसे होगी। फिर वो ध्यान लगाते हैं, ध्यान लगाते हैं तो उनको जो है धुंधली सी दिखती है कि कुछ यही घर में रखा हुआ है, और घर में ऐसी जगह रखा हुआ है जो कि किचन, बाथरूम या फिर यही लिविंग, जहाँ पे ये चारों लोग ज़्यादातर रह रहे हैं। तो अब वो इशारा करते हैं कि सभी लोग लग जाइए ढूंढने में, कुछ तो है इस घर में, कुछ है ऐसा जो आपके आने से 24 घंटे पहले रखा गया है, ऐसा है जो आपको बर्बाद कर देगा। लड़की से शुरुआत हो चुकी है। आनन फानन में चारों ढूंढना शुरू कर देते हैं, किचन में सारा उलझ पुलझ के रख देते, कुछ नहीं मिलता। इधर पूरा लिविंग ढूंढ डालते हैं, सिर्फ बचता है बेड, जिस पे सुधा लेटती थी वो बेड बचता है, वो नहीं देखा होता है। फिर इसके पापा जो है बाथरूम में जाते हैं, तो फिर वो मतलब नहीं ढूंढ पाते हैं, तो फिर वही तांत्रिक बाबा ध्यान लगाते हैं, कहते हैं जाओ बाथरूम में जो है जहाँ पे ज्वाइंट बना हुआ है, ज्वाइंट बना है उस जगह देखो जाके बच्चा, कुछ तो मिलेगा। अब ये भाई जाते हैं पिता पुत्र दोनों लोग, ये भी देखते हैं, तो इसकी माँ भी पीछे से, सुधा की माँ भी दौड़ती हुई जाती है कि बाबा मैं भी देखूं। तो वो स्टूल रख के जब ऊपर चढ़ती है तो बाथरूम में जहाँ पे एक शीशा, वो शीशा या खिड़की जो थी ऊपर का रोशनदान, उस जगह से दोहरी दीवार बनी थी। दोहरी दीवार के थोड़ा सा ऐसे हटा कर देखा तो दो सरिया इतनी बड़ी बड़ी सी लाल कपड़े में लिपटी हुई रखी थी, उसी में नींबू मिर्च और जाने क्या क्या सब तंत्र मंत्र करा हुआ रखा हुआ था। जब उसको देखा, उठा करके लाए भाई, उठा करके लाए। बाबा जी ने कहा उठा लो, कोई नहीं, हम बैठे हैं, हम देखेंगे ना, तुम उठा के लाओ। और वो भाई उठा के ले आते हैं। और जैसे ही वो लाते हैं, वो सुधा एकदम से रस्सी वस्सी तोड़ के इतनी आक्रामक हो जाती है और इसको ले करके उस सरिया दोनों ले करके ऐसे बैठ जाती है अपने पास, ऐसे रख के बैठ, नहीं दूंगी नहीं दूंगी नहीं दूंगी, मैं तुम सबको खा जाऊंगी, तुम लोग यहाँ से जल्दी से चले जाओ, तुम लोग यहाँ से जल्दी जाओ, ऐसे करके बैठी है, लाल लाल आंखें करे हुए, एकदम से खून बरस रहा, यूं दबोचे हुए। अब वो कहते हैं एक चीज तो चलो मिल गई है, बाबा जी कहते हैं इसको पकड़े रहने दो, कोई बात नहीं है, अभी ये पकड़ी है कोई डर नहीं है, अभी एक चीज और बाकी है। तो फिर वो ढूंढना शुरू करते हैं, तो कहते हैं जरा इसके बेड के नीचे देखो। तो जब बेड के नीचे देखते हैं तो वहां क्या मिलता है, एक पेपर, पेपर में दो भाषाओं में कुछ मंत्र लिखे होते हैं। अब बाबा जी देखें, ये देखा इस मंत्र के रहने से ये लड़की वशीभूत हो चुकी है एक नकारात्मक ऊर्जा में। और इस पे एक जिन्होंने करवाया है उनका मैं नाम नहीं बताऊंगा, मतलब वो नाम बताने से क्या है, फिर बस भावना ज़्यादा हो जाएगी। तो ये जो लोग थे ये तुम्हें जो है यहाँ से भगाना चाहते थे और तुम्हारा घर हथियाना चाहते थे। इतने दिनों से तो तुम लोग थे नहीं यहाँ पे, अभी अचानक से आ गए हो, तो उन लोगों ने सोचा कि ये मकान हमको मिल जाए, तुम्हारी सारी जायदाद भी मिल जाए यहाँ की, और तुम लोग जहाँ बंगलोर में थे वहीं के वहीं रहो। तो वो लड़की को अगर ख़त्म कर देते तो आप लोग अपने आप ही यहाँ से डर के भाग जाते। लड़की सिर्फ ये 24 घंटे की मेहमान बची थी, देखो कैसे पकड़ के बैठी हुई है। फिर वो अपनी तंत्र विद्या स्टार्ट करते हैं उस चौकी पे, इतना तेजी से मतलब वो करते हैं कि वो सरिया उरिया वो लड़की छोड़ देती, फिर उसको ले जा करके वो अपने एक लाल कपड़े में बड़े से उसको बांध लेते हैं और वो जो मंत्र वाला पर्चा होता है वो भी उसी में रख लेते हैं, वशीकरण मंत्र या जो भी समझ रही है उसको बांध लेते हैं और उसको लेके अपने साथ जाते हैं। कहते हैं हमको आप दरवाजे तक छोड़ दीजिए, आप दरवाजे को खुला रखिएगा, छोड़ करके आप लोग साइड में हो जाइएगा और इस बालिका को यहीं बैठे रहने दीजिएगा, पकड़ के बैठिएगा। दो लोग जो पकड़े हुए थे वो वैसे ही बैठे रहे और ले करके सीधा निकल जाते हैं। जो पंडित बाबा होते हैं वो भी साथ में चले जाते हैं। जाते हैं काफ़ी दूरी पे जा करके एक नदी के पास गड्ढा खोद करके उसमें वो दबा देते हैं और दबा देते हैं। और इतने सिद्ध पुरुष होते हैं, उनको ज्ञात तो सभी चीज़ें हो जाती हैं कि किससे किसने किया कैसे किया, लेकिन चूंकि पारिवारिक मामला था तो बोलना नहीं चाहते थे। कहते थे इनके घर में, इनके पड़ोस में जो इनके ताई जी के यहाँ पड़ोस में एक बहू थी, मतलब नई अभी शादी हुई थी, उसकी मौत हो जाती है। जब उसकी मौत हो जाती है तो वो उसकी ऐसे अचानक से तो वो सबको वहाँ परेशान करती है। तो उन लोगों ने क्या किया था, जिनकी बहू थी उन्होंने कराया था अपने घर को बंधेजी। जब बंधेजी कराया तो जो उनको जो बाबा जी ने करवाया था तो सब अपना घर तो उन्होंने बांध लिया और वो सारी चीज़ें ला करके इन्होंने जब किया था ला करके इनके घर में रख दी कि अगर वो उसका कहना था कि मुझे जैसे मारा वैसे मैं इनको भी मारूंगी, तो किसी ना किसी की तो जान जानी थी निश्चित। तो उन्होंने अपने घर से जो निकाला वो इनके घर में ला के रख दिया कि ऐसे हमको इनकी प्रॉपर्टी भी मिल जाएगी और इनके घर में जिसकी मौत होनी हो जो पहले इसको देख लेगा या छू लेगा तो उसी पे ये आसक्त हो जाएगी और आसक्त हो जाएगी, फिर इसकी जान तो जानी जानी पक्की जानी है। तो अब वो सोच लीजिए ऐसे रिश्तेदार थे उनके कि उसमें उन्होंने रख दिया, अगर वहां ना रख करके उसको बिल्कुल बाहर निकाल देते, किसी के उसमें नहीं होना था। तो रिश्तेदार ऐसे भी होते हैं जो कि ऐसा काम करते हैं और उनको जरा सा भी पछतावा नहीं होता। अब ये लड़की सुधा अगर बाथरूम में शीशे के पास ना गई होती, उसने कपड़े ना टांगे होते उस कुटी में, तो उस दीवार तक उसके हाथ ही नहीं जाते, ना जाते तो ना छूती, ना टच होता तो ना उसके पे होता। लेकिन जब उन्होंने इसके लिए प्रॉपर करके ही रखा था तो होना ही होना था। तो ये थी आज की कहानी। मिलते हैं कल एक नई कहानी के साथ।